हाय गाइस, मैं हूं अमिता और स्वागत है आप सभी का मेरे channel FitLifeByAmita पे। कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की जो वीडियो है उसमें मैं बताऊंगी कि जो सबसे आसान तरीका है अमेरिका की नागरिकता प्राप्त करने का, यानी कि सिटीजनशिप, वो क्या है। गाइस, जैसा आप सब जानते हो कि मैं आप सबके कमेंट्स को कितना सीरियसली लेती हूँ, तो बहुत सारे लोगों ने पूछा था मुझे कि कैसे नागरिकता प्राप्त हो सकती है, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप सबके लिए एक वीडियो बना ली जाए। पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सबके लिए, जिसको भी यूएस आने में इंटरेस्ट है, जिसे भी यूएस के नागरिकता में इंटरेस्ट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिर्फ एक ही ऑप्शन बताने वाली हूँ जो कि सबसे इजी है अगर आप अमेरिका के सिटीज़न बनना चाहते हैं। वैसे तो कई सारे ऑप्शंस हैं जो कि मैं आगे की बाकी सारी वीडियोस में कवर करती रहूँगी, तो इसीलिए अगर आप सबने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को Subscribe कर लें और जो नीचे बेल आइकॉन है उसको क्लिक कर लें, क्योंकि जब आप बेल आइकॉन को क्लिक कर लोगे तो जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँगी तो आप लोगों को नोटिफिकेशन जाएगी और आप वो वीडियो मिस नहीं करोगे। तो मैं बाकी सारे ऑप्शंस की वीडियो नेक्स्ट वीक या उससे अगले हफ्ते बनाऊंगी, पर आज की जो वीडियो है वो है सबसे आसान तरीका जिससे आपको अमेरिका की नागरिकता प्राप्त हो सकती है। और वो तरीका क्या है गाइस? वो तरीका है अगर आप अमेरिकन सिटीज़न यानी कि अमेरिकन नागरिक से शादी करते हो या फिर आप किसी ग्रीन कार्ड होल्डर से शादी करते हो, तो ये सबसे पहली रिक्वायरमेंट है इस प्रोसेस में। दूसरी रिक्वायरमेंट ये है कि शादी आप किसी भी कंट्री में कर सकते हो, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आपको अमेरिका आके ही शादी करनी है। आप अगर अमेरिका में नहीं भी हो और बाहर किसी भी कंट्री में हो, किसी भी कंट्री में, तो आप वहाँ पे शादी कर सकते हो। और जो तीसरी रिक्वायरमेंट है इस ऑप्शन के लिए वो ये है, आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए शादी करने के लिए। अगर आपकी एज 18 से कम है तो आप लीगली शादी नहीं कर सकते। चौथा जो पॉइंट है इसमें ये है कि अगर आप पहले से शादीशुदा हैं तो आपको लीगली उस पहले इंसान से डिवोर्स लेना ही होगा अगर आप दूसरी शादी करना चाहते हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप पहली शादी में रहकर फिर किसी अमेरिकन से शादी कर लो और नागरिकता प्राप्त कर लो, ऐसा नहीं पॉसिबल है। आपको लीगली पहले इंसान से सब कुछ ख़त्म करना पड़ेगा और उसके बाद ही आप दूसरी शादी कर सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या, तो चलिए मान लेते हैं कि आपकी शादी हो गई, आपने किसी अमेरिकन सिटीज़न से या फिर आपने किसी ग्रीन कार्ड होल्डर से शादी कर ली। शादी करते ही सबसे पहला जो काम होगा वो आपको होगा मैरिज सर्टिफिकेट लेना। आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है और उसे आप जाके कोर्ट से ले लें। शादी को रजिस्टर्ड तरीके से करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको मैरिज सर्टिफिकेट मिलेगा।
उसके बाद जो है, जब आप शादी कर लेते हो और आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट हाथ में होता है तो आपका स्पाउस जो है, यानी कि आपका हस्बैंड, आपकी वाइफ, वो आई वन थर्टी फॉर्म भरेगा और आई वन थर्टी फॉर्म वो U S C I S, जो कि अमेरिका के ये वीज़ा, सिटीज़नशिप, ये सब चीज़ों को देखने वाली ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे सबमिट हो जाएगा आई वन थर्टी फॉर्म और साथ में मैरिज सर्टिफिकेट भी सबमिट करना होगा। फिर जैसे ही आपका spouse I one thirty form submit कर देता है U S C I S को यहाँ अमेरिका में, विद इन वन और टू मंथ्स आपका अप्रूवल आ जाएगा। और जैसे ही आपका स्पाउस अप्रूवल कॉपी को एन वी सी में सबमिट करता है, उसके बाद आप जहाँ भी आपका नियरेस्ट यूएस कॉन्सुलेट है, जिस भी आप कंट्री में हैं उसमें जहाँ पे भी नियरेस्ट कॉन्सुलेट है, तो अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में पांच कॉन्सुलेट्स हैं, मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई और कोलकाता। तो ये पांचों जगह में से कहीं भी एक जगह आप जा सकते हो और वहाँ एक इंटरव्यू होगा और अगेन इंटरव्यू में आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, जिसका मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, ये रही ये वीडियो। तो अगर आप सबने मेरी ये वीडियो नहीं देखी है तो ये वीडियो जाके देख लें, आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल जाएगी कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जब आप डिपेंडेंट होके जाते हैं किसी पे, तो आइडिया लग जाएगा आपको क्वेश्चंस का।
इंटरव्यू के साथ साथ आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा।
मेडिकल टेस्ट इंपॉर्टेंट होता है, तो वहाँ पे आपका मेडिकल टेस्ट करते हैं वो लोग। और जैसे ही आप मेडिकल टेस्ट क्लियर करते हैं आपको वन टाइम वीज़ा मिल जाएगा यूएस आने का। और नोट करने वाली बात यह है कि वो visa one time entry visa है, ऐसा नहीं कि आप जाओ आओ यूएस जाओ आओ, वन टाइम एंट्री वीज़ा। तो जैसे ही आपको वन टाइम एंट्री वीज़ा मिलती है आप यूएस के अंदर आ सकते हो। और यूएस के अंदर जब आओगे तो यहाँ जब आपका इमिग्रेशन होगा तो वो इमिग्रेशन ऑफिसर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेगा। और मैंने इस टॉपिक पे वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अलग-अलग वीज़ा से रिलेटेड, तो आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। अगर आप सबने मेरी ये वीडियो नहीं देखी है तो जाके देख लें। फिर यहाँ यूएस में इमिग्रेशन क्लियर करने के बाद आप यूएस के अंदर आ जाओगे। इसके बाद का प्रोसेस क्या है उस पर बात करते हैं। फिर जैसे ही आपका इमिग्रेशन क्लियर हो जाता है और आप यूएस के अंदर रहने लगते हो तो उसके बाद एक दो महीने के अंदर आपको जीसी मिल जाएगा। जीसी यानी कि ग्रीन कार्ड। और ग्रीन कार्ड एक PR की तरह काम करता है, यानी कि परमानेंट रेसिडेंसी। ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, इस पे एक अलग वीडियो मैं और बनाऊंगी जिस पे मैं और सारे प्रोसेस के बारे में डिस्कस करूंगी। तो जैसे ही आपको ग्रीन कार्ड मिलता है उसके भी दो कंडीशन है। अगर आपकी शादी को सिर्फ दो साल हुए हैं या दो साल से कम हुए हैं तो आपका जो जीसी है वो दो साल के लिए वैलिड होगा। पर अगर आपकी शादी को दो साल से ज़्यादा हो गए हैं तो आपको जीसी दस साल का मिल जाएगा। अगर आपको जीसी सिर्फ दो साल का मिला है, पर मैं ये अज्यूम करती हूँ कि आपकी शादी अगर अभी-अभी हुई है और आपको जीसी सिर्फ दो साल का मिला है तो जैसे ही आपका जीसी का ड्यूरेशन दो साल ओवर होने वाला रहेगा तो आपको फिर से एक आई सेवन फिफ्टी वन फॉर्म भरना पड़ेगा जीसी को एक्सटेंड कराने के लिए। और जैसे ही आप वो फॉर्म भर दोगे तो 10 साल का जीसी आपको मिल जाएगा फिर से। सो, अब बात करते हैं कि सिटीजनशिप कैसे मिलेगी। तो जब आप यूएस में तीन साल से रह रहे होते हो, यानी कि आपने जीसी एक्सटेंड करवा लिया है दस साल तक और आप तीन साल से यूएस के अंदर हो और तीन साल अगर लगातार नहीं भी हो लेकिन टोटल जो आपका स्टे है वो तीन साल का है, वो पहली क्राइटेरिया है। और जो दूसरी क्राइटेरिया है कि आपका लास्ट थ्री मंथ्स 90 डेज का जो स्टे है वो यूएस के अंदर होना चाहिए। भले आप बीच में वापस चले जाओ, कहीं अपने घर चले जाओ, वापस आ जाओ यहाँ, वो कर लो, पर हाँ टोटल जो स्टे है आपकी शादी के बाद तीन साल का यूएस में होना चाहिए। और जो लास्ट का तीन महीना है वो आप यूएस के अंदर रह रहे हो जब आप सिटीजनशिप फाइल करने जा रहे हो। तो चलिए मैं एक सिंपल एग्जांपल से समझा देती हूँ। तो अगर मैं बात करूँ कि आपकी अगर शादी 2020 में हुई तो 2020 में आपको 2022 तक आपको जीसी मिला, फिर आपने उसे एक्सटेंड करवा लिया, फिर आपको 10 साल का जीसी मिला यानी कि 2032। तो उसके बाद 2023 में, क्योंकि आपकी शादी 2020 में हुई है, 2023 में तीन साल आपकी शादी को हो गए रहते हैं और मैं ये अज्यूम कर रही हूँ कि शादी के बाद आप तुरंत यहाँ आ गए हो यूएस, तो आप तीन साल यूएस के अंदर रह लिए हो और 2023 में आप एलिजिबल हो जाते हो सिटीजनशिप अप्लाई करने के लिए। जैसे अगर आप जून 2023 में सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो तो जून से पिछले तीन महीने का आप लगा लो, आपको यूएस में रहना चाहिए जब अगर आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हो तो। तो उसके बाद आपकी सिटीजनशिप की रिक्वेस्ट चली जाती है यूएस गवर्नमेंट को। और गाइज नोट करने की बात ये है कि अगर आप शादीशुदा हो तो आप अपने स्पाउस के साथ रह रहे हो यहाँ यूएस में, क्योंकि गवर्नमेंट वाले यहाँ चेक करते हैं कि कहीं आपने शादी सिर्फ और सिर्फ सिटीजनशिप के लिए तो नहीं की है। तो अगर आप नहीं रह रहे हो स्पाउस के साथ तो आपको सिटीजनशिप नहीं मिलेगी और इनफैक्ट ग्रीन कार्ड मिलने में भी दिक्कत हो सकती है। तो ख़ास बात यही है कि आपको अपने स्पाउस यानी कि हस्बैंड या वाइफ के साथ ही रहना पड़ेगा जब भी आप शादी के ड्यूरेशन में हो तो। और उसके बाद जैसे ही आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हो यहाँ पे, आ, उसके बाद आपका दो टेस्ट होता है। दो टेस्ट यहाँ, एक इंग्लिश का टेस्ट होता है और दूसरा हिस्ट्री का टेस्ट होता है, जहाँ वो अमेरिका के हिस्ट्री के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं आपसे। और उस टेस्ट के लिए जनरली एक गाइड होती है यहाँ पे, जनरली वो सब लोग पढ़ते हैं वो गाइड को जब भी टेस्ट देने के लिए जाते हैं तो, तो आप वो गाइड, वो सिंपल टेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा टफ टेस्ट नहीं होता, कोई भी क्लियर कर लेता है। तो वो गाइड आपको ले लेनी है, उस गाइड से आप प्रिपेयर कर लेना और वो दोनों इंग्लिश और हिस्ट्री का टेस्ट आप क्लियर कर लोगे बड़े आसानी से। और वो टेस्ट जैसे ही क्लियर कर लोगे आपको 12 महीने के अंदर यहाँ की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी। तो ये गाइस सबसे आसान तरीका है अमेरिका की नागरिकता प्राप्त करने का, यानी कि सिटीज़नशिप। इसके अलावा बहुत सारे और तरीके हैं जो कि मैं आगे की वीडियोस में डालूंगी। तो अगर आप सबने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर Subscribe कर लें। और आज की इस वीडियो में मैंने बस यही कोशिश की कि आप लोगों को एक सिंपलेस्ट तरीका बताऊं जो कि सबसे आसान तरीका है अगर आप अमेरिका की सिटीज़नशिप प्राप्त करना चाहते हो तो। So all right guys, I hope कि आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आप सब मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लो, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि आप सबके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी बनाती रहूँ, साथ में अपनी लाइफस्टाइल की वीडियोस भी शेयर करूँ आप सबके साथ। तो आई होप कि आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को Subscribe कर लें। All right guys, stay happy, stay fit, bye.